So hello guys, it's me Ayush और मैं तुम सभी का वेलकम करता हूं चैनल की एक और ब्रांड न्यू वीडियो में। और आज के वीडियो में हम लोग एक्सप्लेनेशन करने जा रहे हैं वाइकिंग्स सीजन सेकंड के एपिसोड नंबर फाइव का। इसके प्रीवियस एपिसोड्स का एक्सप्लेनेशन हम ऑलरेडी कर चुके हैं, जो कि आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगा। अगर तुम लोगों ने इसके प्रीवियस एपिसोड्स को नहीं देखा है तो जाके देख लो। And now without wasting any more time let's get on to the explanation. So पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि रैगनार को पता चल जाता है कि जालबॉर्ग ने कैटागेट पे कब्जा कर लिया है, जिसके बाद वो तुरंत तैयार होकर वहां से निकलता है, पर एथेल्स्टन उसके साथ नहीं जाता, वहीं वेसेक्स में रुकता है। जिसके बाद वहां वेसेक्स में किंग एगबर्ट की सेना के द्वारा एथेल्स्टन को पकड़ लिया जाता है। दूसरी तरफ रैगनार वापस एशलॉग के पास आ जाता है, जिसके बाद लगार्था और बियॉर्न भी रैगनार की मदद करने के लिए वहां आ जाते हैं। और अब एपिसोड फाइव भी यहीं से चालू होता है। रैगनार बियॉर्न, लगार्था और उनके बाकी साथियों को अंदर लाता है, जहां रोलो बियॉर्न और लगार्था को देख के खुश हो जाता है। वहां के बाकी के लोग भी बियॉर्न और लगार्था को वापस देख काफी खुश हो जाते हैं। इसके बाद लगार्था सीगी और एशलॉग से मिलती है, जहां एशलॉग लगार्था को अपने तीनों बच्चों से मिलवाती है। इसके बाद वहां रैगनार आ जाता है, जो कि सारे लोगों को लेके कैटागेट पे हमला करने का प्लान बनाने लगता है। पर रोलो कहता है कि लगार्था अपने साथ और सैनिकों को तो ले आई है, पर फिर भी अभी भी हम कैटागेट पे स्ट्रेट ऑन यानी कि सीधा हमला नहीं कर सकते, क्योंकि जालबॉर्ग अपनी पूरी तैयारी करके बैठा हुआ है, जिसकी वजह से अगर हमें जालबॉर्ग को हराना है तो हमें जालबॉर्ग को कैटागेट से बाहर निकालना होगा। और जालबॉर्ग कैटागेट से तभी बाहर निकलेगा जब हम उसके अनाज का गोडाउन जला डालेंगे। रोलो का ये प्लान सुन के सब मान जाते हैं और रैगनार बोलता है कि ये काम वो अपने बेटे बियॉर्न के साथ मिल के करेगा। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर किंग एगबर्ट की ओर जाता है, जिनके पास एक लेडी उनसे इंसाफ मांगने आई होती है, क्योंकि उसके हस्बैंड ने उसके ऊपर इल्जाम लगाया है कि वो अपने हस्बैंड के ऊपर चीट कर रही है। साथ ही साथ उसके हस्बैंड ने उसको काफी ज्यादा मारा पीटा भी है, जिसकी वजह से उसका पूरा चेहरा खराब हो चुका है। किंग एगबर्ट उस औरत से पूछते हैं कि क्या तुमने अपने हस्बैंड के ऊपर चीट किया है? वो औरत जवाब देती है कि नहीं, मैंने ऐसा कुछ नहीं किया है। जिसके बाद किंग एगबर्ट वहां एथेल्स्टन से पूछते हैं कि ऐसी सिचुएशन में Vikings क्या करते हैं, जिसपे एथेल्स्टन किंग एगबर्ट को बताता है कि अगर ये औरत एक आजाद औरत होती तो Vikings इसी औरत की साइड लेते, यानी कि वो इस औरत पे लगे सारे इल्जामों को खारिज कर देते। जो सुन के किंग एगबर्ट उस औरत पे लगे सारे इल्जामों को हटा देते हैं। और किंग एगबर्ट ने यहाँ एथेल्स्टन को जिंदा इसलिए रखा होता है क्योंकि किंग एगबर्ट एथेल्स्टन के द्वारा Vikings के बारे में और जानना चाहते हैं। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर रैगनार के ऊपर जाता है, जो कि अपने बेटे बियॉर्न और दो और लोगों के साथ जालबॉर्ग के खाने के गोडाउन को आग लगाने के लिए आ जाता है। वहां वो लोग अपने रास्ते में आने वाले जालबॉर्ग के सारे सिपाहियों को मार डालते हैं and in the process Ragnar का भी एक बंदा मर जाता है और दूसरा वाला बंदा काफी घायल हो जाता है। पर इन दी एंड वो लोग जालबॉर्ग के खाने के गोडाउन में आग लगाने में कामयाब हो जाते हैं, जिसके बाद रैगनार और बियॉर्न उस दूसरे घायल बंदे को अपने साथ लेके वहां से चले जाते हैं। इसके बाद अगले दिन जालबॉर्ग को इन सारे मैटर के बारे में मालूम चलता है, जिसकी वजह से वो काफी गुस्सा हो जाता है और अपने साथियों को लेके रैगनार को ढूंढने के लिए निकल जाता है। उसकी वाइफ उसे रोकने की कोशिश करती है कि मत जाओ, पर वो अपनी वाइफ का कहना नहीं मानता। फिर कुछ दूर जाने के बाद उसे रास्ते में रैगनार की टीम का वही घायल हुआ बंदा देखने को मिलता है, जिसके पास जाने पे उसे मालूम पड़ता है कि ये तो मर चुका है। और बॉर्ग कुछ समझ पाता कि उतने में ही रैगनार और उसकी पूरी की पूरी टीम वहां आ जाती है। रैगनार को देख जालबॉर्ग का खून फिर से खौल जाता है, जिसके बाद इन दोनों ग्रुप्स के बीच में एक काफी तगड़ा वाला बैटल हमें देखने को मिलता है। बैटल में रोलो, फ्लॉकी, लगारथा तो अच्छे से लड़ ही रहे होते हैं, पर साथ ही साथ अपना बियॉन्ड भी काफी ज्यादा अच्छी तरीके से लड़ रहा होता है। बैटल काफी ज्यादा भयंकर हो जाता है और अपने रैगनार की आर्मी जालबॉर्ग की आर्मी को हराने में कामयाब होने लगती है। और अपनी आर्मी को ऐसे हारता देख जालबॉर्ग भी वही करता है जो कि कोई भी नॉर्मल विलन इस सिचुएशन में करेगा, डर के वहां से भाग जाता है। इसके बाद बैटल खत्म हो जाता है और फिर रैगनार अपने पूरे परिवार के साथ वापस कैटागेट में आ जाता है। वहां पर रैगनार और उसके साथियों को वापस कैटागेट आते देख कैटागेट के सारे लोग बहुत ही खुश हो जाते हैं और लगार्था को भी वापस कैटागेट में आता देख लगार्था की सहेलियां लगार्था से जाके लिपट पड़ती हैं। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर एथेल्स्टन की तरफ जाता है, जहां एथेल्स्टन को थैंक यू बोलने के लिए वही लेडी वहां आती है जिसकी एथेल्स्टन ने जान बचाई थी और एथेल्स्टन को थैंक यू बोल के वहां से चली जाती है। इसके बाद एथेल्स्टन के पास एथल वुल्फ आता है, जो कि एथेल्स्टन से बोलता है कि तुम्हें शाम में होने वाली प्रेयर को अटेंड करना चाहिए। दूसरी तरफ कैटागेट को वापस हासिल करने की खुशी में रोलो भगवान को खुश करने के लिए बलि चढ़ाने जा रहा होता है, पर तभी रैगनार वहां पे आके रोलो को ऐसा करने से रोकता है और बोलता है कि नहीं, बियॉर्न को बलि चढ़ाने दो। जिसके बाद बियॉर्न बलि चढ़ा देता है और सभी लोग खुश हो जाते हैं, एंजॉय करने लगते हैं। इसके बाद रैगनार वही ढोंगी बाबा के पास जाता है, जहां वो उनसे पूछ रहा होता है कि वो क्या करे, क्योंकि उसे लगार्था और एशलॉग दोनों को अपने साथ रखना है। पर ढोंगी बाबा जवाब देते हैं कि ये तुम्हारे ऊपर नहीं है कि तुम क्या चाहते हो, ये उनके ऊपर है कि वो क्या चाहती हैं। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर एथेल्स्टन के ऊपर जाता है, जो कि चर्च में प्रेयर के लिए आया होता है, पर थ्रू आउट द प्रेयर उसे बस Vikings के रीति रिवाज, वो कैसे प्रेयर करते थे, अपसाला, यही सारी चीजें याद आ रही होती है। इसके बाद उसे प्रसाद भी दिया जाता है, पर वो उस प्रसाद को नहीं खाता और अजीब सा फील कर रहा होता है। सीन शिफ्ट होकर वापस कैटागेट जाता है, जहां शाम के वक्त बारिश आ जाती है और सब लोग अपने घर में चले जाते हैं। इसके बाद हमें रैगनार के घर का सीन दिखाया जाता है, जहां बियॉर्न अपने हाफ ब्रदर्स यानी कि एशलॉग के बच्चों के साथ बड़े ही अच्छे से खेल रहा होता है, बड़े ही अच्छे से घुल मिल रहा होता है, जो देख के अपना रैगनार बहुत ही खुश हो जाता है। इसके बाद एशलॉग रैगनार से बोलती है कि तुम्हें इस बार लगार्था को यहाँ से जाने नहीं देना चाहिए, जिसपे रैगनार जवाब देता है कि मैं उसे कभी भी कंट्रोल नहीं कर पाया हूँ, जिसकी वजह से अगर वो यहाँ से जाना चाहती है तो जा सकती है और अगर वो यहाँ रहना चाहती है तो कैटागेट के दरवाजे हमेशा उसके लिए खुले हैं। इसके बाद रैगनार लगार्था के पास जाता है और उसके पास जाके पूछता है कि तुम और बियॉर्न यहाँ रुकोगे कि नहीं। फिर हमें रोलो और सीगी दिखाए जाते हैं, जहां सीगी रोलो से पूछती है कि क्या तुम अभी भी लगार्था से प्यार करते हो, जिस पर रोलो जवाब देता है कि हाँ एक तरीके से मैं अभी भी लगार्था को चाहता हूँ। ये बात सही है कि मैं इस बात को डिनाई नहीं कर सकता, पर यह भी बात सही है कि अब मैं पुराना वाला रोलो भी नहीं रहा हूँ। इसके बाद हमें एथेल्स्टन दिखाया जाता है जो कि अपने Lord and saviour Jesus Christ से प्रेयर कर रहा होता है कि मुझे वापस से एक क्रिश्चियन बना दो, और साथ ही साथ उनके दर्शन भी मांग रहा होता है कि तभी एथेल्स्टन को अपने कमरे में किसी के होने का एहसास होता है। उसे कोई आहट सुनाई देती है और जब वो उस आहट का पीछा करता है तब उसे एक वियर्ड, अजीब, मिस्टीरियस सा क्रीचर देखने को मिलता है जो कि एथेल्स्टन के ऊपर हमला कर देता है और एथेल्स्टन के ऊपर हमला करके वहां से गायब हो जाता है और अपना एथेल्स्टन शॉक में पड़ जाता है कि आइला ये क्या हुआ। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर कैटागेट में रैगनार के ऊपर जाता है जहां उसके सामने एक किसान का केस लाया जाता है और ऑब्वियसली रैगनार किंग है तो वो अपना जजमेंट पास करता है जो कि सभी लोगों को पसंद आता है। सभी लोग रैगनार के उस जजमेंट से खुश हो जाते हैं। पर तभी वहां पे बादशाह हॉरिक का एक सैनिक नेम थॉरवर्ड आता है जो कि रैगनार को बताता है कि जब रैगनार किंग हॉरिक से अलग होके यहाँ वापस कैटागेट आ गया था तब किंग एगबर्ट की सेना ने किंग हॉरिक की सेना के ऊपर अटैक कर उन सभी को ब्रूटली मार डाला और किंग हॉरिक और उनके बेटे बस बेयरली ही बच के वहां से भाग पाए हैं। रैगनार फिर एथेल्स्टन के बारे में पूछता है कि एथेल्स्टन कहाँ है, क्या वो जिंदा है कि नहीं, और थॉरवर्ड रैगनार का जवाब देता है कि उसे एथेल्स्टन के बारे में कुछ भी नहीं मालूम है। इसके बाद तभी वहां पर लगार्था आ जाती है जो कि सभी के सामने बियॉर्न को रैगनार के साथ रहने की इजाजत देती है और रैगनार से बोलती है कि बियॉर्न का ख्याल रखना, और खुद अपने दूसरे पति सीगुर्ड के पास वापस जाने की तैयारी करने लगती है कि तभी वहां पे एशलॉग आती है जो कि आके लगार्था का शुक्रिया अदा करती है कि जो कुछ भी लगार्था ने आज तक उसके लिए किया है वो उसके लिए काफ़ी ज़्यादा ग्रेटफुल है। जिसके बाद लगार्था वहाँ से चली जाती है और ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। सो गाइस बस यही था वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। मैं मिलूंगा तुम लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।